हेलो दोस्तों, अगर आपका भी एक यूट्यूब चैनल है और अभी तक मोनेटाइज नहीं हुआ है तो फ्यूचर में कभी ना कभी आपका यूट्यूब चैनल जरूर से मोनेटाइज होगा। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि यूट्यूब चैनल मोनेटाइज करते टाइम हम लोग को क्या-क्या प्रॉब्लम्स देखनी पड़ सकती है, या फिर मोनेटाइज करते टाइम क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती है यूट्यूब चैनल के अंदर, इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं, ताकि जब भी आप अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करें और कोई भी प्रॉब्लम अगर आपकी यूट्यूब चैनल पे आए तो आपको घबराना ज़्यादा नहीं है, आपको उसको अच्छे से सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि जितने भी प्रॉब्लम्स हैं इनको ठीक करने का बहुत सारा तरीका है। तो एक एक करके सारे प्रॉब्लम्स के बारे में बात करते हैं और इस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत कुछ यहाँ पे सीखने के लिए मिलेगा, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक पूरे ध्यान से आप लोग को देखते रहना है। तो दोस्तों अब चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं टोटल पाँच मोनेटाइजेशन प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाला हूं, लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं। तो अगर मैंने उन प्रॉब्लम को इस वीडियो के अंदर शामिल नहीं किया तो आप कमेंट करके जरूर से बताइएगा, आगे चल के उस पर भी डिटेल वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले अगर हम लोग अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं, अगर आप लॉन्ग वीडियो अगर बनाते हैं और उसको मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरा करना होता है पुराने अपडेट के अनुसार। न्यू अपडेट के साथ अगर आप मोनेटाइज करना चाहते हैं तीन हज़ार घंटे का वॉच टाइम और पाँच सौ सब्सक्राइबर चाहिए, या फिर अगर आप शॉर्ट्स के लिए चैनल मोनेटाइजेशन करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको मोनेटाइजेशन अप्लाई करना पड़ता है। तो यहाँ पे सबसे पहला प्रॉब्लम क्या आता है, तो जब हम लोग अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो तीन स्टेप में अप्लाई होते हैं। सबसे पहला स्टेप जब हम लोग कंप्लीट करते हैं तो वो सिर्फ एक मिनट के अंदर कंप्लीट हो जाता है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ पे आती है, सेकेंड स्टेप में। और सेकेंड स्टेप में क्या आता है, एरर आ जाता है। और ये एरर कब आता है, तो जब हम लोग गलती से दो यू दो गूगल एडसेंस अकाउंट बना लेते हैं एक ही नाम से, या फिर एक ही फ़ोन के अंदर दो गूगल एडसेंस अकाउंट बना लेते हैं, तो सेकेंड स्टेप में एरर आ जाता है। अब ये जो सेकेंड स्टेप में एरर आता है ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोगों के साथ होता है। तो जब ये फर्स्ट टाइम कोई भी देखता है ये प्रॉब्लम तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि इतने टाइम से इतना मेहनत करके मैंने अपने चैनल पर वॉच टाइम और सब्सक्राइबर पूरा किया है और अब ये क्या प्रॉब्लम आ गया। तो इस प्रॉब्लम को भी ठीक करने का बहुत सारा तरीका है और बहुत ही आसानी से आप इसको ठीक कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कैसे इन सारे प्रॉब्लम को ठीक करना है तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं उस पर डिटेल वीडियो बना दूंगा कि दो हज़ार चौबीस में आपको ये मोनेटाइजेशन प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है। तो ये था पहला प्रॉब्लम। अब दोस्तों दूसरा प्रॉब्लम क्या आता है मोनेटाइजेशन के टाइम, तो ये आता है कि जब हम लोग अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो हमारा जो चैनल है वो मोनेटाइजेशन में चला जाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा दिन तक पेंडिंग में रहता है। मतलब ना यूट्यूब यहाँ हमारे चैनल को रिव्यू करके अप्रूव करता है, मतलब मोनेटाइज करता है, ना ही रिजेक्ट करता है, बस पेंडिंग में पड़ा रहता है। अब ये एक महीना दो महीना, बहुत सारे लोगों को तीन तीन महीना तक वेट करना पड़ता है अपने चैनल को मोनेटाइजेशन करने के लिए, मतलब वहाँ पर अप्लाई है तो वहीं पर पड़ा हुआ है। तो इसको भी बहुत सारे लोग इसको भी ठीक करते हैं। कैसे करते हैं, अगर ये भी प्रॉब्लम आपके साथ होता है या फिर अगर होगा तो आप कमेंट करके बताइएगा, इसको भी ठीक करने का तरीका है।
अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं तीसरे प्रॉब्लम के बारे में जो मोनेटाइजेशन के टाइम आता है, और मुझे लगता है कि ये जो तीसरा प्रॉब्लम है ये सबसे ज़्यादा लोगों को यहाँ पे देखना पड़ता है जब वो मोनेटाइजेशन के लिए अपने यूट्यूब चैनल को अप्लाई करते हैं। अब तीसरा प्रॉब्लम क्या है, वो है Reused कंटेंट का प्रॉब्लम। अब ये कब आता है, तो जब आप अपने YouTube चैनल पे किसी दूसरे का वीडियो अगर अपलोड कर देते हैं या फिर अपने ही खुद के वीडियो को अगर आप अपने YouTube चैनल पे अपलोड करेंगे फिर भी आपको Reused कंटेंट का प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकता है। अब ये भी जब फर्स्ट टाइम आता है यूट्यूब चैनल पे तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं लोग, लेकिन इसको भी ठीक करने का बहुत सारा तरीका है। अगर आप जानना चाहते हैं कि 2024 में क्या तरीका है तो कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अब दोस्तों बात करते हैं चौथे प्रॉब्लम के बारे में, और ये चौथा प्रॉब्लम है या फिर इसको क्या बोल सकते हैं कि उनको नॉलेज नहीं है जिसके वजह से ये प्रॉब्लम आ जाता है। जैसे यहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारे लोग अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियोस अपलोड करते हैं, लेकिन उनका क्या होता है कि वॉच टाइम ऐड नहीं होता है। अब वॉच टाइम कैसे ऐड नहीं होता है, तो अगर वो अपने वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन में जाकर के वॉच टाइम चेक करते हैं कि लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन में हमारे चैनल पे कितना वॉच टाइम हुआ है, तो वहाँ पे जो वॉच टाइम दिखता है, मतलब मान लीजिए वहाँ पे उनको तीन हज़ार घंटे का वॉच टाइम दिख रहा है, लेकिन जब वही मोनेटाइजेशन सेक्शन में जाकर के वॉच टाइम चेक करते हैं तो वहाँ पे उनको तीन हज़ार घंटे का वॉच टाइम नहीं दिखता, वहाँ पे पच्चीस सौ घंटे का वॉच टाइम दिखता है, दो हज़ार घंटे का वॉच टाइम दिखता है, मतलब थोड़ा कम दिखता है। तो ये भी बहुत सारे लोग इसको प्रॉब्लम कहते हैं कि हमारे मोनेटाइजेशन में जहाँ पे मोनेटाइजेशन ऑप्शन है वहाँ पे वॉच टाइम ऐड नहीं हो रहा है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम होता है, वॉच टाइम नहीं दिखता मोनेटाइजेशन के जगह पे, तो आपको क्या करना, कमेंट करके बताना, इस पर भी थोड़ा डिटेल वीडियो बना करके आप लोग को बताते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं पांचवें प्रॉब्लम के बारे में जो मोनेटाइजेशन से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इसको भी मान सकते हैं कि जब हम लोग अपने यूट्यूब चैनल को यहाँ पे मोनेटाइज करने के लिए एक हज़ार सब्सक्राइबर चाहिए तो ये भी Monetization problem ही है। जैसे क्या होता है, पांचवा प्रॉब्लम क्या है कि बहुत सारे लोग अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियोज डालते हैं लेकिन उनके चैनल पे सब्सक्राइबर बढ़ता नहीं है, डिक्रीज होता है। जैसे मान लीजिए उनके वो बहुत मेहनत से यहाँ पे 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लेते हैं, लेकिन कुछ दिन बाद वो चार सौ अंठानवे हो जाता है, चार सौ संतानवे हो जाता है, चार सौ नब्बे हो जाता है, मतलब धीरे धीरे करके उनके चैनल से वो मतलब सब्सक्राइबर डिक्रीज होता है, कम होता है। तो ये कैसे होता है, अगर इसके बारे में भी जानना है तो इस पर मैंने पहले भी वीडियो बनाया है, लेकिन दो हज़ार चौबीस का अगर आपको लेटेस्ट वीडियो देखना है तो कमेंट करके जरूर बताना है। तो ये तो मैंने आप लोगों से पांच Monetization problem के बारे में बताया है, लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। अगर आपने कुछ नया इन पांच में से कुछ अलग अगर आपने प्रॉब्लम देखा है तो कमेंट करके बताइएगा, ताकि जो भी अगर न्यू प्रॉब्लम जिसके साथ हो रहा है वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर के देख सकते हैं कि उनके साथ क्या प्रॉब्लम हो रहा है। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा हो तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है, और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। तो दोस्तों अब चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।